किन बाइकर्स को या फिर एकिन वीवर्स को यह लेनी चाहिए दे को बज़ट का इशू आ रहा है तो माइलेज की बात कर लेते हैं ओन रोड एंड गली कंदर आपको कितना माइलेज देखने को मिलेगा तो हम अज हम रिव्यू करने वाले हैं बुलट सीरीज के बेस मोडल्स का जी यहां मेरे सामने अभी दोनों कलर्स खड़े हुए हैं कि यह जो सीरीज आप देख रहे हैं और फिर गोल्ट आपको देखने को मिलती हैं और जो प्राइज को डिश्टिफाय करती वह हो यह दोनों कलर सोने कि बात कर लें बात कर लेते हैं च्छोड़ाइड रुपए और प्राइस होने वाला है याना के अंदर बात करते एक्सव प्राइस देखने को मिल जाता है, लास्ट वीडियो मैं अभी गुपर बनाया था बट अभी मेरे सामने दोनों कलर्स आ चुके तो आप एजएक्ली देख सकते हैं कितना दिफ्रेंस आपको देखने को मिलता है, यह जो बाइक है प्रोपरली ब्लैक है, ब्लैक विद्ग ग्रो बट हम बात करते हैं, फ्रंट से तो फ्रंट से आप देख सकते हो, आपको वही आपको रेट्र लुक देखने को मिलता है, बलकी शोकर्स देखने को मिलता है, फ्रंट में आपको सिंगल डिस्क प्रेक देखने को मिलता है, और पीछे आपको ड्रम बेक देखने को मिल जाता है इसकी जो सीट रोल इंफिल ने काफ़ी इंप्रोव्मेंट कर दिया है सीट के अंदर पहले जो सीट आया करती थी वह आप यह कह सकते हो कि थोड़ी टाइट हुआ करती थी अनकंफोर्टेबल सीट आपको देखने को मिलते थी बट अब कंपनी ने पूरा सैट अप क्लासिक ज 2023 में था बट जो चेंज है वो यह है कि मटगार्ड बहुत छूटा सा शोड कर दिया है इस पोक्स आपको देखने को मिलते हैं अलोई वी इसमें कंपनी इसको नहीं निकाला है अब किन बाइकर्स को या फिन वीवर्स को यह लेनी चाहिए दे को बज़ट का इशू आ रहा ह तो कोई आपको इसको प्रोब्लम देखने को मिलेगा जी नहीं आप नोर्मली यूज करें इसका जो ब्रेकिंग पावर हो काफी अच्छा आप यह समझ सकते कि आप क्लासिक में रैडिच वाली सीरीज चला रहें बट इसका नाम बुलेट रख दिया है बात करते हैं इंजन इसो इन तन है भी रिखर देखने को मिलेगा तो हम बात करते हैं और मीलेच मिलेच आपकोおおन डियो जाया न्हीं संवेध को मिल जाएंगा रहेंगा काफी लोग मिलेच टेस्ट gebe video बनाताइब कि मँठेर्ट ने करके आपको मालेच टेस्ट का वीडियो चाहिए तो मैंध के जरूर लेकर के आऊंगा पर यादे को काफी वीडियो आपको ओल्रेडी मिल चुक है बाकी जो डिपैंड होता है वह आपको ड्राइविंग कंडिसेंस के ऊपर अप्लाई होता है क्योंकि हर जो परसन होता है उसका चलाने का तरीका अलग होता है कुछ लोग टैम टो टैम पर्फोर्मेंस है वह काफी हद तक अच्छी बढ़के आती है अच्छा बढ़के आता है और काफी लोग जो बाइक को है बिल्कुल ड्राइए कंडिशनस में से लाता है अब यह कह सकते हो कि नोर्मली पैट्रोल डलाया है कोई ओल नी डुलवार है कोई कुछ नी डुलवा पर पड़ता है अगर पिक अपने पड़ेगा तो देखो बैक फर दब के चलेगी इस्टट पीक अपने मिल पाता है क्योंकि इस बाइक का जो तीन साल से तोर्क है वह सेम तोर्क पर है कोई तोर्क में कोई इंप्रूमेंट नहीं किया है देखो आप देख सकते हो 250cc वाली में भी टोर्क हैवी हो जाता है इसके अंदर टोर्क को इंक्रीमेंट नहीं किया है जिसकी वजह से जो पिक अप हो थोड़ा लेट बनता है मेटियोर का हलका सा इंस्टेट बनता है फिर बाकी जो राइडर्स लोग होते हो अपने बहाफ पे इसको चलाते है तो यार देखो मेरे इसाफसर आप लेने का प्लान कर रहा है एंद आप कन्फ्यूज हो रहें किया मैं कौन से बाइक लूँ या फिर गॉल्ड पर जाओं बिकोज है ना पहले जैसी आनी रिया यह तो मेरे इसाफसर तो यह लुक है एक डमी है बाकी जिसका इन जनन है वो जेवन बीका हो सब्सक्राइब मेरे इसाफसर आपको लेना चाहिए अब कह tahu कंप